नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel perfect mobile solution पर। दोस्तों मेरे पास ये जो हैंडसेट है samsung ब्रांड का है, आप देख सकते हैं बैक साइड में samsung की ब्रांडिंग है और दोस्तों मॉडल नंबर है Samsung Galaxy M zero one core. ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है Samsung Galaxy M zero one core. Okay, इस video में मैं आपको बताऊंगा Samsung Galaxy M zero one core का frp bypass करने का तरीका, यानी कि Google account lock remove करने का सबसे ईजी और बिल्कुल लेटेस्ट तरीका। वीडियो को ध्यान से देखिएगा और अगर आपके पास Samsung Galaxy M zero one core है और आपकी डिवाइस frp lock है, यानी कि Google account lock है, तो मेरी इस वीडियो को देखने के बाद बहुत आसानी से घर बैठे बैठे आप अपने Samsung Galaxy M zero one core का frp lock यानी कि Google account lock remove कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों जल्दी से मैं आपको कंफर्म कर देता हूं कि मेरे पास ये जो डिवाइस है Samsung Galaxy M zero one core, ये Google account lock है यानी कि frp lock है। तो इसके लिए सिंपल ये जो एरो है इस एरो पे क्लिक करेंगे, इसको ऊपर करेंगे, यहाँ पे एक बॉक्स मिलता है, इस बॉक्स को चेक करिए, उसके बाद नेक्स्ट करिए। ओके, और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये मैसेज आ जा रहा है connect to WiFi mobile network to verify your identity. Okay, तो आपको करना क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे आप अपने डिवाइस को किसी वाईफाई से कनेक्ट कर लें, क्योंकि डिवाइस में नेट का चलना जरूरी है। तो यहाँ जल्दी से मैं अपने डिवाइस को किसी वाईफाई से कनेक्ट कर लेता हूँ। ओके, डिवाइस हमारी कनेक्ट हो गई, आप ऊपर की तरफ देख सकते हैं वाईफाई का सिंबल शो कर रहा है। ठीक है, अब यहां से कर देंगे नेक्स्ट और कुछ सेकंड वेट करिए दोस्तों, आपको पूरी तरह कंफर्म हो जाएगा कि ये जो डिवाइस है ये Google account lock है यानी कि frp lock है। यहां से आप डोंट कॉपी कर दें। ओके, और ये देखिए दोस्तों, फाइनली ये प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है जब आपकी डिवाइस frp lock होती है यानी कि Google account lock होती है। ओके, अब यहां दोस्तों ध्यान से देखेंगे तो डिवाइस का frp bypass करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है। सबसे पहला ऑप्शन कंफर्म पैटर्न, यानी कि आपको ये पैटर्न कंफर्म करना होगा। अगर आपको ये पैटर्न पता है तो आप सिंपल ये पैटर्न यहाँ पे ड्रॉ कर दें। पैटर्न ड्रॉ करते ही आपकी डिवाइस unlock हो जाएगी। एक चीज और ध्यान दें, यहाँ पे पैटर्न का ऑप्शन है, यहाँ पे पिन का भी ऑप्शन हो सकता है, पासवर्ड का भी ऑप्शन हो सकता है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने अपने डिवाइस में सिक्योरिटी के तौर पे क्या डाल रखा है। ओके, चूंकि यहाँ पैटर्न का ऑप्शन है और पैटर्न हमें नहीं पता है। अब मैं सेकंड ऑप्शन की बात करता हूं दोस्तों। सेकंड ऑप्शन ऊपर की तरफ देखिए ग्रीन कलर का लिखा है use my Google account instead, मैं सिंपल इस ऑप्शन पे क्लिक करता हूं। ओके, अब कुछ सेकंड वेट करिए, यहां पे लेके आएगा वेरीफाई योर अकाउंट, यानी कि आगे चल के आपको डिवाइस का frp bypass करने के लिए डिवाइस का Google account वेरीफाई करना होगा। ये देखिए वेरीफाई योर अकाउंट। ओके, तो अब तो कंफर्म हो गया कि डिवाइस हमारी पूरी तरह से frp lock है। इस वीडियो को ध्यान से देख लीजिए और यकीन मानिए दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखने के बाद घर बैठे बैठे आप अपने Samsung Galaxy M zero one का frp lock यानी कि Google account lock remove कर पाएंगे। ओके, तो आपको करना क्या है दोस्तों, सबसे पहले आप यहां से बिल्कुल बैक चले आए, आपको चले आना बिल्कुल होम स्क्रीन पे, तो आप यहां से बिल्कुल बैक चले आए।
ओके, हम चले आए बिल्कुल होम स्क्रीन पे और अब देखिए आपको करना क्या है। यहाँ डिस्प्ले पे आपको तीन बार लगातार क्लिक करना है, ठीक है। जब तीन बार आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे चेकिंग फॉर अपडेट का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। मैं प्रैक्टिकली आपको दिखा देता हूँ। यहाँ डिस्प्ले पे हम तीन बार लगातार क्लिक करेंगे, ऑप्शन नहीं आया तो एक बार फिर से ट्राई करते हैं। हम तीन बार इस पर फिर से क्लिक करेंगे और ये देखिए चेकिंग फॉर अपडेट का ऑप्शन आ जाएगा। ओके, अब जब चेकिंग फॉर अपडेट का ऑप्शन आ जाए तो आपको करना क्या है दोस्तों, यहां से बैक जाना है कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे, यानी कि जहां आपने डिवाइस को वाईफाई से कनेक्ट किया था, ठीक है। तो हम यहां से बैक जाएंगे, एक एक पॉइंट करके बैक जाइएगा और ये देखिए कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे आपको बैक आ जाना है। ओके, और अब देखिए आपको करना क्या है, यहां पे देखिए एक ऑप्शन आपको मिलता है सी ऑल वाईफाई नेटवर्क, तो आप सिंपल इस ऑप्शन पे क्लिक करें। ओके, उसके बाद आपको क्लिक करना है दोस्तों, यहां पे देखिए ऐड न्यू नेटवर्क का ऑप्शन है, तो आप सिंपल इस पे क्लिक करें। ओके, जैसे ही ऐड न्यू नेटवर्क पे क्लिक करेंगे तो यहां पे देखिए आपको ये क्यूआर कोड देखने को मिलता है। ओके, आप सिंपल इस क्यूआर कोड पे क्लिक करें तो यहां पे देखेंगे दोस्तों आपका क्यूआर कोड स्कैनर यहां पे ओपन हो जाएगा, ठीक है। यहां पे देखिए गैलरी के लिए ये ऑप्शन है, तो आपको सिंपल इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। ओके, अब देखिए दोस्तों ऊपर की तरफ आपको ये थ्री डॉट मिल रहा है, तो आप सिंपल इस थ्री डॉट पे क्लिक करें। ओके, और उसके बाद थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए लिखा है गैलरी गो। ओके, आपको सिंपल करना क्या है दोस्तों, इस ऑप्शन पे आपको अपनी फिंगर ले जानी है और इस पे टैप करके रखना है कुछ देर तक, ठीक है। कैसे मैं आपको बताता हूं, आप अपनी फिंगर ले जाएं और कुछ देर तक इस पे ऐसे होल्ड करके रखें। ओके, इससे क्या होगा दोस्तों, गैलरी गो का ऐप इन्फो यहाँ पे ओपन हो जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हैं gallery go app info. Okay, और अब देखिए आपको करना क्या है, यहां से थोड़ा सा नीचे आइए तो यहां पे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा परमिशंस का, ये रहा परमिशंस, आप परमिशंस पे क्लिक कर दें। ओके, परमिशंस पे क्लिक करने के बाद ऊपर की तरफ देखिए ये छोटा सा सर्च बॉक्स मिलता है, आपको सिंपल इस सर्च बॉक्स पे क्लिक कर देना है। ओके, जैसे ही सर्च बॉक्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये सर्च बॉक्स ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपके डिवाइस का कीबोर्ड ओपन हो जाएगा, ठीक है। आपको इस सर्च बॉक्स में टाइप करना है दोस्तों Chrome, C H R O M E, आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं तो बिल्कुल सेम टाइप करिएगा। तो हम यहाँ पे टाइप करते हैं C H okay R O, और ये देखिए मैंने कुछ ही वर्ड्स टाइप किए और यहाँ पे देखिए ये क्रोम यहाँ पे आपको शो करेगा, ठीक है। तो आपको करना क्या है कि सिंपल क्रोम पे क्लिक कर देना है। ओके, क्रोम पे क्लिक करने के बाद नीचे की तरफ देखिए ओपन का ऑप्शन है, तो आप यहाँ ओपन पे क्लिक कर दें। तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों आपके डिवाइस में welcome to Chrome, Chrome browser पूरी तरह से ओपन हो जाएगा, ठीक है। आपको इसे सेटअप कर लेना है, तो यहाँ हम एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, यहाँ से हम नो थैंक्स कर देंगे, ठीक है। ये ब्राउजर पूरी तरह से सेटअप हो गया। अब आपको करना क्या है, यहाँ ये जो सर्च बॉक्स है आप सिंपल इस सर्च बॉक्स पे क्लिक करें। ओके, और यहाँ पे आपको सिंपली टाइप करना है दोस्तों वी एन रोम, आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं तो बिल्कुल सेम टाइप करिएगा V N R O M. Okay, और उसके बाद आप यहां से नीचे से गो कर दें।
मैंने वी एन रोम टाइप किया और गो किया तो ये सर्च रिजल्ट आपके सामने आ गया। बिल्कुल पहली वाली वेबसाइट यानी कि bypass Google account ये जो लिखा हुआ है आपको सिंपल इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे वी एन रोम की जो वेबसाइट है वो पूरी तरह से ओपन हो जाएगी। ये देखिए वी एन रोम की वेबसाइट पूरी तरह से ओपन हो गई। ओके, यहाँ नीचे की तरफ देखिए कुछ एप्लीकेशंस आपको देखने को मिल रहे हैं। ये देखिए बहुत सारे एप्लीकेशंस आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। ओके, आपको करना क्या है कि इन एप्लीकेशंस में से आपको कुछ एप्लीकेशन डाउनलोड करने हैं, ठीक है। तो कौन से वो एप्लीकेशन है मैं आपको बता देता हूँ। नीचे आइए तो यहाँ पे सबसे पहला जो एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना है दोस्तों वो है Google setting dot A P K, ठीक है। ये रहा, ये देखिए Google setting dot A P K. Okay, आपको इसे डाउनलोड करना है। तो इसे डाउनलोड करने के लिए सिंपल आप इस एप्लीकेशन पे क्लिक कर दें। ओके, यहाँ पे एडवर्टाइज आएगा तो एडवर्टाइज आए तो आपको एक पॉइंट बैक आ जाना है, ठीक है। और फिर से आपको ये Google setting dot A P K पे फिर से आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो ये एप्लीकेशन सक्सेसफुली आपके डिवाइस में डाउनलोड होने लगेगा। ओके, अब जो सेकंड एप्लीकेशन है दोस्तों, थोड़ा सा नीचे आइए तो सेकंड एप्लीकेशन आपको दिखेगा क्विक शॉर्टकट मेकर। ओके, ये रहा क्विक शॉर्टकट मेकर, आपको इसे डाउनलोड करना है। तो इसे डाउनलोड करने के लिए सिंपल आप इस पर क्लिक करें तो ये भी एप्लीकेशन आपके डिवाइस में सक्सेसफुली डाउनलोड होने लगेगा। ऊपर की तरफ आप थ्री डॉट देख रहे हैं, आप इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे आप डाउनलोड्स पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि आपका दोनों एप्लीकेशन यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है। ओके, लेकिन एक छोटी सी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। ये देखिए एप्लीकेशन हमारा दिख रहा है कि पूरा डाउनलोड हो चुका है, लेकिन ये डाउनलोड हुआ नहीं है। ये प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है। तो इसका सोल्यूशन क्या है, ये देखिए मैं इसको स्टॉप करता हूँ, ओके, और फिर से स्टार्ट करता हूँ, लेकिन ये देखिए हमारा एप्लीकेशन यहाँ पे ये डाउनलोड नहीं हो रहा है। तो इसका सोल्यूशन क्या मैं आपको बता देता हूँ। आप बैक आए, ओके, बैक आना है आपको जहां जिस पेज से आपने एप्लीकेशन डाउनलोड किया था, ओके, और इस पेज को आपको सिंपली रिफ्रेश कर देना। कैसे करेंगे, आप ऐसे बिल्कुल नीचे आए और ऐसे ऊपर से पकड़ के ऐसे नीचे की तरफ खींचे। ये देखिए यहाँ पे ये रिफ्रेश का ऑप्शन आ गया, ये रिफ्रेश हो जाएगा, ठीक है। कैंसल ओके, आपको ओके कर देना है, ओके, ठीक है। तो इससे क्या होगा दोस्तों, जो एप्लीकेशन आपका रुका हुआ है वो एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूं। यहां देखिए मैं थ्री डॉट पे क्लिक करूंगा, ओके, उसके बाद डाउनलोड पे क्लिक करूंगा तो ये देखिए ये जो एप्लीकेशन रुके हुए थे ये सक्सेसफुली डाउनलोड हो चुके हैं। अब देखिए आपको करना क्या है दोस्तों, सबसे पहले आपको Google setting dot A P K इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। ओके, तो चलिए इंस्टॉल करते हैं। मैं इस पर क्लिक करूंगा, ओके, यहां से आपको सेटिंग पे क्लिक करना है, ओके, ये परमिशन ऑफ है, आपको इसे ऑन कर देना है। उसके बाद आप यहां से बैक आए और सिंपली आप इसे यहां से इंस्टॉल कर दें। तो सबसे पहले आपको गूगल जो सेटिंग है ये वाला एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल करना है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, कोई भी स्टेप आप स्किप नहीं करिएगा। बहुत आसानी से घर बैठे बैठे आप अपने Samsung Galaxy M zero one core का frp bypass कर पाएंगे, ठीक है। ये देखिए एप्लीकेशन हमारा इंस्टॉल हो गया, ठीक है। आपको इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद कैंसिल कंटिन्यू, आप कंटिन्यू पे क्लिक कर दें, ठीक है। उसके बाद आप यहां से ओके कर दें। अब ये गूगल सेटिंग एप्लीकेशन आपके डिवाइस में सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया, ठीक है। आप यहां से बैक आ जाएं। बैक आने के बाद अब जो दूसरा एप्लीकेशन है क्विक शॉर्टकट मेकर, आपको इसे इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो आप सिंपली इस पर क्लिक करें, ओके, और यहां से इंस्टॉल पे क्लिक कर दें।
जैसे ही ये एप्लीकेशन इंस्टॉल होगा आपको इसे ओपन कर लेना है, तो हम यहाँ से इसे ओपन कर लेते हैं। ओके, और उसके बाद आपको यहाँ से ओके कर देना है। ये देखिए क्विक शॉर्टकट मेकर हमारे डिवाइस में सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया और ओपन हो गया। ओके, अब देखिए आपको करना क्या है। यहाँ देखिए ऊपर की तरफ तीन ऑप्शन आपको मिलते हैं, एक्टिविटी, एप्लीकेशंस, फेवरेट। आपको करना क्या है कि एप्लीकेशंस पे क्लिक करना है। ओके, एप्लीकेशंस पे क्लिक करने के बाद आपको ऊपर की तरफ एक ऑप्शन मिलेगा input keyword to filter. Okay, आपको सिंपल इस पे क्लिक करना है। ओके, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके डिवाइस का कीबोर्ड ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको टाइप करना है दोस्तों सेटिंग्स। आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं तो बिल्कुल सेम टाइप करिएगा, तो आप सिंपली यहाँ पे टाइप कर दें सेटिंग्स। ओके, सेटिंग्स टाइप करने के बाद दोस्तों आप नीचे आए तो यहाँ पे देखेंगे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सेटिंग्स का। यहाँ देखिए नीचे आने के बाद ये देखिए सेटिंग्स का ऑप्शन मिल गया, आप सिंपल सेटिंग्स पे क्लिक कर दें। ओके, सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए ट्राई करके ये टेक्स्ट लिखा हुआ है, आप सिंपल इस टेक्स्ट पे यानी कि ट्राई पे आप यहाँ पे क्लिक कर दें। ओके, तो यहाँ दोस्तों आप देखेंगे कि आपके डिवाइस की मेन सेटिंग, ये देखिए डिवाइस की मेन सेटिंग आपके डिवाइस की जो मेन सेटिंग है ये ओपन हो गई। ओके, और अब देखिए आपको करना क्या है, यहाँ से ऊपर आइए तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा ऐप्स एंड नोटिफिकेशंस का, ये रहा, आप सिंपल इस पे क्लिक करें। ओके, उसके बाद दोस्तों आपको क्लिक करना है ऑल ऐप्स पे, ये रहा ऑल ऐप्स, आप सिंपल इस पे क्लिक कर दें। ओके, तो यहाँ दोस्तों आप देखेंगे कि आपके डिवाइस में बाय डिफॉल्ट जो एप्लीकेशंस की लिस्ट है, ये देखिए सारे एप्लीकेशंस की लिस्ट यहाँ पे आपको शो करने लगेगी। ओके, और अब देखिए आपको करना क्या है, यहाँ से नीचे आए तो यहाँ पे आपको एक एप्लीकेशन को डिसेबल करना है। कौन सा वो एप्लीकेशन है मैं आपको बता देता हूं। ये देखिए गूगल प्ले सर्विसेज, आपको इसे डिसेबल करना है। ओके, तो डिसेबल करने के लिए सिंपल आप गूगल प्ले सर्विसेज पे क्लिक करें। ओके, और यहाँ देखिए डिसेबल का ऑप्शन है, तो आप यहाँ डिसेबल पे क्लिक करें और उसके बाद डिसेबल ऐप। ओके, ये आपको सिर्फ गूगल प्ले सर्विसेज को डिसेबल कर देना है। उसके बाद आप बैक चले आए, बैक का मतलब आपको जाना है डिवाइस की मेन सेटिंग में, तो आप यहां से बैक आए। ओके, याद रहे आपको सेटिंग में जाना है, ठीक है। हम आ गए सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद आप नीचे आए तो नीचे आएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा अकाउंट्स का, ये रहा अकाउंट्स, आप अकाउंट्स पे क्लिक करें। ओके, उसके बाद आपको क्लिक करना है फिर से अकाउंट्स पे, तो आप अकाउंट्स पे क्लिक करें। ओके, उसके बाद आपको क्लिक करना है ऐड अकाउंट्स पे, तो आप ऐड अकाउंट पे क्लिक करें। ओके, और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा गूगल का, तो ये रहा गूगल, आप गूगल पे क्लिक करें। कुछ सेकंड वेट करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपसे गूगल अकाउंट साइन इन करने को बोलेगा। ये देखिए गूगल साइन इन और यहाँ पे ईमेल और फोन का ऑप्शन है, ठीक है। तो आपके पास कोई भी वर्किंग गूगल अकाउंट हो तो आपको यहाँ पे एंटर कर लेना है। तो चलिए मैं अपना गूगल अकाउंट यहाँ पे एंटर कर लेता हूं। तो मैंने अपना गूगल अकाउंट यहाँ पे ऐड कर दिया है। अब मैं सिंपली यहाँ से नेक्स्ट कर दूंगा। अब ये मुझसे इस गूगल अकाउंट का पासवर्ड मांगेगा। ये देखिए इंटर योर पासवर्ड, तो मैं अपना पासवर्ड यहाँ पे एंटर करूंगा। अब ये देखिए दोस्तों पासवर्ड मैंने एंटर कर दिया। अब मैं सिंपली यहाँ से नेक्स्ट कर दूंगा। तो अब क्या होगा दोस्तों, ये जो गूगल अकाउंट हमने इस डिवाइस में साइन इन किया है, ठीक है, ये सक्सेसफुली इस डिवाइस में ऐड हो जाएगा और साइन इन हो जाएगा, ठीक है। कुछ सेकंड वेट करिए।
ये देखिए इसमें ऐड हो गया और साइन इन भी हो गया। आप देख सकते हैं यहाँ पे देखिए अकाउंट में आपको ये अकाउंट यहाँ पे शो कर रहा है, ठीक है। अब आपको करना क्या है दोस्तों, अब आपको फिर से बैक जाना है डिवाइस की मेन सेटिंग में, ठीक है। तो हम यहाँ से सिंपली बैक चलते हैं, आपको जाना है बैक डिवाइस की मेन सेटिंग में। ओके, हम आ गए डिवाइस की मेन सेटिंग में। अब देखिए आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे एक एप्लीकेशन आपने डिसेबल किया था गूगल प्ले सर्विसेज, आपको उसे इनेबल करना है, ठीक है। तो चलिए इनेबल करते हैं। हम ऊपर आएंगे तो यहाँ ऐप्स एंड नोटिफिकेशंस पे क्लिक करेंगे, ओके। उसके बाद आपको क्लिक करना है यहाँ से ऑल ऐप्स पे, तो आप इस पे क्लिक करिए, ओके। और उसके बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ऑल लिखा हुआ है, ये एरो है, आपको सिंपल ऑल पे क्लिक करना है और यहाँ से डिसेबल आपको ऑप्शन मिलेगा, आप डिसेबल पे क्लिक करें तो ये एप्लीकेशन आपने डिसेबल किया था, आपको इसे इनेबल करना है। तो इनेबल करने के लिए आप इस पर क्लिक करें, ओके। और यहाँ नीचे की तरफ देखिए इनेबल का ऑप्शन, तो आप यहाँ इनेबल पे क्लिक कर दें, ठीक है। तो ये एप्लीकेशन सक्सेसफुली आपका इनेबल हो गया, ठीक है। और अब आपको करना क्या है, यहां से एक पॉइंट बैक आना है, तो हम यहां से बैक आते हैं, ठीक है। तो यहां पे सारे एप्लीकेशंस आपको शो करने लगेंगे। अब आपको क्लिक करना है दोस्तों, ये जो क्रोम है, क्रोम पे क्लिक करना है, तो आप इस पे क्लिक करिए, ओके। और यहां से ओपन का ऑप्शन है, आप इसे ओपन कर लीजिए, तो आपके डिवाइस में क्रोम ब्राउजर फिर से ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब फिर से आप ये जो थ्री डॉट दिख, दिख रहा है आपको, आप सिंपल इस थ्री डॉट पे क्लिक करें, ओके ओके। और उसके बाद आपको क्लिक करना है डाउनलोड्स पे, तो आप डाउनलोड्स पे क्लिक करें, ठीक है। तो यहाँ पे आपने ये दोनों एप्लीकेशन जो है कि डाउनलोड किए थे, ओके। आपको करना है क्या कि फिर से क्विक शॉर्टकट मेकर को इंस्टॉल करना है, ओके। तो आप फिर से इस पे क्लिक करें, ओके, और इसे सिंपली इंस्टॉल कर लें। और जैसे ही इंस्टॉल होगा आपको इसे ओपन कर लेना है। थोड़ा सा वेट करें, ये देखिए इंस्टॉल हो गया, आपको इसे ओपन कर लेना है, ओके। और अब देखिए दोस्तों आपको करना क्या है, अब फिर से आपको क्लिक करना है इनपुट कीवर्ड टू फिल्टर पे, आप इस पे क्लिक करें, ओके। और यहां पे आपको सिंपली टाइप करना है दोस्तों एंड्रॉयड स्पेस सेटअप। आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं तो बिल्कुल सेम टाइप करिएगा, आपको सिंपली टाइप करना है Android, A N D R O I D, okay, space setup, okay. Android setup आपको टाइप करना है। ये देखिए यहां पे ये एंड्रॉयड सेटअप आपको दिखेगा, ओके। आपको सिंपल एंड्रॉयड सेटअप पे क्लिक करना है, ओके। जैसे ही एंड्रॉयड सेटअप पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो आप देखेंगे ये देखिए बहुत सारे एंड्रॉयड सेटअप आपको देखने को मिल रहे हैं, ये देखिए बहुत सारे हो, ओके। आपको करना क्या है दोस्तों, बिल्कुल लास्ट में आइए, जो बिल्कुल लास्ट वाला एंड्रॉयड सेटअप है आपको उस पर क्लिक करना है। ये बिल्कुल लास्ट वाला है ना, आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है, ओके। और उसके बाद यहां पे देखिए ट्राई का ऑप्शन है, ये टेक्स्ट लिखा हुआ है, आप इस पर क्लिक कर दें, ओके। तो ये देखिए प्रिपेयरिंग फॉर सेटअप, आप यहां कुछ सेकेंड वेट करें।
आपको यहाँ वेट करना है और उसके बाद ये इंटरफेस आपको आएगा, तो आपको सेटअप कर लेना है। आप इसे यहाँ से ऊपर से कट करिए, यहाँ नीचे से कंटिन्यू करिए, यहाँ से इस ऑप्शन को आप सिंपली स्किप करिए, स्किप करिए। ओके, कुछ सेकंड वेट करिए। ओके, उसके बाद नीचे से आप कंटिन्यू कर दीजिए, इंस्टॉल कर दीजिए, उसके बाद फिनिश कर दीजिए। ओके, और अब देखिए दोस्तों फाइनली आपकी device Samsung Galaxy M zero one core का frp यहाँ पूरी तरह से डीएक्टिवेट हो गया, आपकी डिवाइस पूरी तरह से unlock हो गई। मुझे उम्मीद है दोस्तों कि मेरी इस video को देखने के बाद बहुत आसानी से घर बैठे बैठे आप अपने Samsung Galaxy M zero one core का frp lock यानी कि Google account lock remove कर पाएंगे। दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, अगर video आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ दोस्तों आप इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, video को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करें ताकि आने वाली नेक्स्ट video की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों video पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.